प्रिय विद्यार्थियों, इस वीडियो में हम जो है कक्षा 9 की वार्षिक परीक्षा 2023 के लिए सामाजिक विषय के एमसीक्यू क्वेश्चन यानी कि ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन और वन वर्ड वाले क्वेश्चन और साथ ही जो खाली स्थान वाले क्वेश्चन आते हैं उन तीनों प्रकार के क्वेश्चन का हम यहाँ पर सॉल्यूशन करेंगे। तो देखिए डियर स्टूडेंट्स, मैंने यहाँ पर आपकी किताब के जितने भी पार्ट है चारों किताबों के, उन सभी पार्टों के जो है अलग अलग पार्ट से जो है हमने यहाँ पर ये क्वेश्चन लिए हैं। तो क्वेश्चन भी यहाँ पर आपको थोड़े से ज़्यादा लगेंगे, लेकिन इनके आंसर छोटे छोटे हैं, शॉर्ट आंसर है, तो आप इनको आसानी से जो है याद कर लोगे। ये हमने जो है हमारी गाइड से बनाए हैं और इसके अलावा अगर आपको जैसे कोई सी भी संजीव गाइड या इस तरह की कोई गाइड से अगर आप बनवाते हो तो हम उसकी भी जो है बना देंगे। तो डियर स्टूडेंट्स, हम यहाँ पर इसको स्टार्ट करते हैं। देखिए एक अंक वाले प्रश्न यानी कि ये एक नंबर में ही आते हैं, तो यहाँ से हमने ये लिए एमसीक्यू और इसके बाद खाली स्थान और इसके बाद वन वर्ड जो आंसर है उसके क्वेश्चन हम लेंगे। तो देखिए जैसे फ्रांस की क्रांति के समय फ्रांस का सम्राट कौन था, तो देखिए कौन था, लुई सिक्सटीन ये था, तो इसका आंसर लुई सिक्सटीन हो जाएगा। और इसके बाद देखिए द सोशल कॉन्ट्रैक्ट नामक पुस्तक किसने लिखी, तो यहाँ पर देखिए ये ऊपर हमने क्वेश्चन लिए हैं और इसके ही जस्ट नीचे हमने इसके आंसर ले रखे हैं। देखिए इस तरह से ये, तो दूसरे वाले का आंसर क्या हो जाएगा, रूसो, यानी कि रूसो ने ये जो पुस्तक है वो लिखी है। और जैसे ही हम तीसरा क्वेश्चन देखेंगे कि लुई सिक्सटीन किस राजवंश का था, तो इसका नाम आएगा बूब्रो। इसके बाद अगला क्वेश्चन है फ्रांस में सत्रह सौ चौरानवे तक चलने वाली मुद्रा का नाम, तो यहाँ पर आप देख लेना कि चौथे का आंसर क्या है हमारे पास, देखिए लिब्रे, चौथे का आंसर क्या आएगा, लिब्रे आएगा, यानी कि ऑप्शन नंबर बी। इसके बाद देखिए ये तो हो गया हमारा एमसीक्यू क्वेश्चन। इसी के साथ में है हमारे खाली स्थान वाले। देखिए वाटरलू का युद्ध नेपोलियन ने सन में लड़ा, यानी कि जो वाटरलू का युद्ध है वो नेपोलियन ने किस सन में लड़ा था, यह हमारा छठा क्वेश्चन है। तो हम यहाँ पर छठे का देखेंगे, यहाँ पर देखिए 1815 में, यानी कि 1815 में जो है वाटरलू का युद्ध लड़ा गया था। अब यहाँ से देखिए ये तो हमारा खाली स्थान है, लेकिन यहाँ से क्वेश्चन इस तरह से भी पूछा जा सकता है कि वाटरलू का युद्ध नेपोलियन ने किस सन में लड़ा, या जैसे यहाँ पर है फ्रांस का राष्ट्रगान है, तो यहाँ पर आपसे ये भी पूछा जा सकता है फ्रांस के राष्ट्रगान का नाम क्या है। यहाँ तो खाली स्थान में है, लेकिन क्वेश्चन इस तरह से भी आपका बनाया जा सकता है। जैसे यहाँ पर है जेकोबिन क्लब का प्रमुख नेता था, तो ये दसवां क्वेश्चन है, तो हमारा दसवें क्वेश्चन का आंसर हम देखेंगे तो यहाँ पर क्या आएगा, मैक्स विलियम रोबेस्पियर, ये इसका आंसर आएगा। तो डियर स्टूडेंट्स, हमने इसी तरह से जैसे इसमें सोलह क्वेश्चन है तो इन्हीं के जस्ट नीचे इसके जो है आंसर मिल जाएंगे। तो ये जो है हम ये इसको पीडीएफ फाइल को जो है टेलीग्राम चैनल पर सेंड कर देंगे, वहां से आप इसको आसानी से जो है देख सकते हो, पढ़ सकते हो। इसके बाद देखिए हमारे दूसरे पार्ट के क्वेश्चन आ जाएंगे कि साम्यवादी विचार के जो संस्थापक थे वो कौन थे, तो इसमें क्या आएगा, कार्ल मार्क्स हमारा आंसर आ जाएगा। और इसके बाद देखिए इसमें दूसरा क्वेश्चन है हमारा कि रूस में आर्थिक नीति को किसने प्रारंभ किया, तो लेनिन ने जो है जो है इसको प्रारंभ किया था। तो ये हो गए हमारे कौन से एमसीक्यू क्वेश्चन। और इसके बाद है हमारे कौन से खाली स्थान वाले कि रूसी इतिहास के तिथि को अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस के रूप में माना जा मनाया जाता है या रूस की संसद का नाम है। तो यहाँ पर देखिए हम देखते हैं रूस की संसद का नाम क्या है, ड्यूमा। ये क्वेश्चन जो है पिछले साल जो अर्धवार्षिक में है या पिछले साल भी कई जगह पर ये क्वेश्चन पूछा गया है, अच्छा क्वेश्चन है। तो इस तरह से ये है। देखिए सामूहिकरण का कार्यक्रम किसने शुरू किया, रूस में राजशाही का अंत किस क्रांति से हुआ, रूसी गृह युद्ध में बोल्शेविकों के समर्थक को किस नाम से बुलाते थे। तो ये हमारे यानी कि यहाँ पर तीनों टाइप के क्वेश्चन है, तो आप तीनों टाइप के क्वेश्चन एक साथ जो है तैयार कर सकते हो। इनके आंसर यहाँ पर लिखे हुए हैं। इसी के बाद देखिए ये हैं, तो ये क्वेश्चन है, तो इन्हीं के आंसर जो है जस्ट नीचे लिखे हुए हैं, तो आपको आंसर ढूंढने में जो है आपको दिक्कत नहीं होगी, आप इजीली जो है आंसर इनके देख लोगे। इसके बाद ये क्वेश्चन है और इन क्वेश्चन के तुरंत नीचे बाद जो है इनके आंसर दे रखे हैं। जैसे फिर ये क्वेश्चन आएंगे, इन्हीं के क्वेश्चन के नीचे जो है इनके आंसर आ जाएंगे, ये देख लीजिए। जैसे यहाँ पर ये क्वेश्चन है कि निम्न में से कौन सा अक्षांश वृत्त भारत को दो बराबर भागों में विभक्त करता है, तो इसका आंसर हमारा क्या हो जाएगा। देखिए इसका आंसर हम देखेंगे तो देखिए ये आएगा इसका साढ़े तेईस डिग्री उत्तरी अक्षांश या कर्क रेखा। इसके बाद जैसे मान लो अगला लास्ट क्वेश्चन हमारा कि भारत का कौन सा राज्य तीन तरफ से बांग्लादेश से घिरा हुआ है, तो इस तरह के क्वेश्चन भी आपसे पूछे जाते हैं। तो इसमें हमारा क्या आएगा, आंसर आएगा त्रिपुरा। जैसे इसके बाद है कि निम्न में से कौन सा देश भारत का पड़ोसी देश है, तो देखिए भारत का जो पड़ोसी देश है इसमें आएगा हमारा म्यांमार। इसमें आंसर कौन सा जाएगा, म्यांमार आंसर आ जाएगा। जैसे एक है कि बांग्लादेश की सीमा से जुड़े जुड़े हुए कोई एक राज्य का नाम बताइए, तो बांग्लादेश की सीमा चौदह नंबर का क्वेश्चन है, तो असम राज्य यहाँ पर आ जाएगा। तो इस तरह से आप इजीली जो है इसके आंसर देख लोगे। इसके बाद अगला क्वेश्चन है हमारा कि हिमालय के रूप में ऊपर उठने के कारण किस समुद्र की समाप्ति हुई थी। तो यहाँ पर देखिए पहला हमारा क्वेश्चन है, तो पहले क्वेश्चन का हमारा जो आंसर है वो रहेगा टेथिस सागर। क्या रहेगा, टेथिस सागर। इस तरह से आप जो इनका आंसर इजीली देख लेना। इसके बाद देखिए जैसे मान लो बारहवां क्वेश्चन हमारा कि भारतीय मरुस्थलीय क्षेत्र की सबसे बड़ी नदी कौन सी है, तो यहाँ पर सबसे बड़ी नदी के बारे में हमसे पूछा गया है। बारहवां क्वेश्चन है, तो बारहवें का आंसर हमारा क्या आएगा, लूनी नदी। तो इसका आंसर आ जाएगा लूनी। इसके बाद देखिए फिर इस तरह के क्वेश्चन आ गए कि दक्षिण गंगा किस नदी को कहा जाता है, तो इसका आंसर दूसरा क्वेश्चन है, तो इसका आंसर हम कैसे देखेंगे, नीचे जाएंगे, नीचे पे दूसरा आंसर देखेंगे तो इसका आंसर आएगा गोदावरी। इस तरह से हम इसका आंसर देखेंगे। इसके बाद अगला क्वेश्चन है कि विश्व में सबसे अधिक जो है वर्षा कहाँ पर होती है, तो ये कहाँ पर, मनीषराम में जो है सबसे अधिक वर्षा जो है होती है। और इसके बाद देखिए गर्मी के मौसम में उत्तरी मैदानों में बहने वाली गर्म एवं शुष्क पवन को क्या कहते हैं? देखिए गर्मी में क्या चलती है? लू चलती है, इसको लू कहा जाता है। तो इस तरह से जो है ये आप जो इन क्वेश्चन को याद कर लेना। और भी क्वेश्चन है इसमें, इसमें हर पार्ट वाइज क्वेश्चन है तो आपको क्वेश्चन थोड़े से ज़्यादा लगेंगे, लेकिन छोटे छोटे क्वेश्चन है तो आप इनको ईजिली जो है याद कर पाओगे। इसमें देखिए सब हर क्वेश्चन के बाद जो है सबके आंसर हमने पुटअप कर रखे हैं, तो आप आंसर इनको ईजिली से याद कर लोगे। तो मैं समझता हूँ कि स्टूडेंट अगर आप इनको पढ़ लेते हो तो इसके अलावा आपको कोई सी भी गाइड के एमसीक्यू वगैरह इनकी पढ़ने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। आप पढ़ भी सकते हो, बहुत अच्छी बात है, क्योंकि इनमें से देखिए सारे क्वेश्चन तो आते नहीं हैं, लेकिन मैक्सिमम क्वेश्चन आते हैं। अगर मान लो आपको बहुत अच्छी परसेंटेज बनानी है, जैसे मान लो नाइन्टी प्लस परसेंट आपको बनानी है, तो मैं आपको क्लियर बोल दूं कि जो मैं करवा रहा हूं उसके अलावा भी आपको कुछ थोड़ा सा और पढ़ना पड़ेगा, तभी आपकी नाइन्टी प्लस परसेंटेज है जो आपकी बन पाएगी। अब बहुत से स्टूडेंट क्या बोलते हैं कि सर आप जो पढ़ाते हो क्या पूरे वही आएंगे? तो देखिए स्टूडेंट, राजस्थान के तैंतीस ज़िले हैं, तैंतीस ज़िलों में तैंतीस पेपर बनाए जाएंगे, तो तैंतीस पे तैंतीस ही पेपरों में पूरा जो है मेरे क्वेश्चन सारे ही आए ये ज़रूरी नहीं है। हाँ, लेकिन मैक्सिमम क्वेश्चन इन्हीं में से आएंगे, तो आप इसलिए इनकी तैयारी कर सकते हो। और आपको पता भी है, आपने अर्धवार्षिक में देखा है कि क्वेश्चन आते हैं या नहीं आते हैं। तो इसके बाद देखिए ये क्वेश्चन है, इनके आंसर लिखे हुए हैं लास्ट में। तो इस तरह से मैंने यहाँ पर ये सारे जो है सारी बुक्स के जो है सारी बुक के हर प्रत्येक पार्ट के जो है अलग अलग क्वेश्चन यहाँ पर ले रखे हैं। तो डियर स्टूडेंट्स, ये हमारे जो है साइंस सोशल साइंस के जो है एमसीक्यू, वन वर्ड क्वेश्चन और खाली स्थान वाले क्वेश्चन, ब्लैंक क्वेश्चन, ये सारे क्वेश्चन जो है तीनों तरह के इसमें हमने कवर कर लिए हैं। अब हमारे पास सामाजिक का केवल एक पार्ट बचता है, कौन सा, मानचित्र वाला, तो उसको भी हम आपको बता देंगे। इसके बाद अगर आपको सामाजिक में और कुछ आपको करवाना है और कुछ आपका रह रहा है कि सर हमें ये इसकी तैयारी कराओ सामाजिक में, तो आप हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट कर देना, हम जो है वहाँ पर उसका रिप्लाई करके उसका जो है हम वीडियो बना देंगे। तो डियर स्टूडेंट्स, अगर आपको वीडियो हेल्पफुल लगा हो तो वीडियो को लाइक एंड शेयर जरूर करें, एंड अगर हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब जरूर कर दें।